Welcome to my channel Ashram mathematics. Subscribe notification प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम पढ़ेंगे। इसका थ्योरी, बेसिक थ्योरी पढ़ेंगे। ओके बालक, यानी कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम क्या पढ़ेंगे? यूक्लिड विभाजन एल्गोरिदम। इसमें हम लोग धनात्मक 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 पूर्णांक धनात्मक पूर्णांक या प्राकृत प्राकृत संख्या के बारे में पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? प्राकृत संख्या। जो भी यूक्लिड विभाजन पढ़ेंगे तो धनात्मक पूर्णांक यानी कि positive positive integer integers and natural number, positive integer और नेचुरल नंबर के बारे में पढ़ेंगे। जैसे एक, दो, तीन, चार, डॉट डॉट डॉट, ये क्या हो गया? धनात्मक पूर्णांक या नेचुरल नंबर है। ओके, जैसे मैं हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक, ओके। जैसे बारह, तीस, बयालीस, अट्ठारह, क्या ले रहे हैं? अट्ठारह। तो इसको हम तोड़ेंगे, गुणनखंड तोड़ेंगे यानी फैक्टर में तोड़ेंगे, तो यानी कि एक गुने बारह, वन मल्टी अथी two multiply six twelve, three गुने फोर। इसी प्रकार हम तीस के तोड़ेंगे तो तब एक गुने तीस, टू गुने पंद्रह दूनी तीस, फिर थ्री गुने दस, फिर फाइव, फाइव गुने सिक्स। इसी प्रकार बयालीस के तोड़ेंगे, यानी कि एक गुने बयालीस, दो इक्कीस दूनी बयालीस, चौदह चौदह अट्ठारह चौतिया बयालीस, थ्री गुने चौदह, छः गुने सात, सात छः बयालीस। इसी प्रकार से अट्ठारह को तोड़ेंगे तो एक गुने अठारह, दो गुने नौ, तीन गुने छः, तीन गुने छः, यानी कि एच सी एफ जिसके हम बोलते हैं हायर, इसमें सबसे ज़्यादा सिक्स, इसमें भी सिक्स, इसमें भी सिक्स और इसमें भी सिक्स, यानी कि बारह, तीस, बयालीस और अट्ठारह का H C F, H C F, H C F जिसको कॉम अति हाई अति हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बोलते हैं एच सी एफ। तो इसका क्या हो जाएगा? एच सी एफ सिक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा? बारह, तीस और बयालीस, अट्ठारह का H C F, H C F, H C F बराबर कितना होगा? सिक्स होगा। कितना होगा? सिक्स होगा। ओके, तो हम लोग देखें कि जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं, जो सबसे इस, इस इन बारह, तीस, बयालीस और अठारह, अठारह को कॉमन फैक्टर यानी कि सबसे ज़्यादा सिक्स आया है, देख लो सबसे ज़्यादा आया है, उसी को क्या कहते हैं? एच सी एफ, जिसको हायर कॉमन फैक्टर कहते हैं। इंग्लिश में, हिंदी में महत्तम समावर्तक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? महत्तम समावर्तक। एच सी एफ निकालने की, एच सी एफ निकालने की विधि, एच सी एफ हम लोग दो विधि से निकाल सकते हैं, एक गुणनखंड विधि से और दूसरा भाग विधि से। एक गुणनखंड विधि से और दूसरा भाग विधि से। इसे H C F, H C F हम लोग तीस, पंद्रह और तीस के निकालना है, पंद्रह और तीस को निकालना है। तो हम लोग पंद्रह को गुणनखंड तोड़ेंगे तो कितना होगा? तीन मल्टीप्लाई फाइव, हिंदी में बोलते हैं तीन गुने पाँच। तीस को तीस को तोड़ेंगे टू गुने थ्री गुने फाइव यानी मल्टीप्लाई, यानी थर्टी को equal to two multiply three multiply five यानी फैक्टर में तोड़ दिए। तो इसमें कॉमन कौन है, यानी कि ये दोनों कॉमन है, तो जो कॉमन रहता है उसी को क्या बोलते हैं, कॉमन रहता है उसी को हम लोग सी एच सी एफ बोलते हैं। तब हम लोग का H C F, H C F कितना के <clears throat> पंद्रह और तीस का, पंद्रह और तीस का एच सी एफ हो गया कितना, थ्री गुने फाइव यानी कि पंद्रह, कितना हो गया पंद्रह। इसी तरह भाग विधि से हम लोग निकालेंगे, भाग विधि से निकालेंगे, यानी कि गुणनखंड विधि से हो गया, यानी फैक्टर विधि से, यानी कि एच सी एफ पंद्रह का फैक्टर में तोड़ें तो थ्री गुने फाइव हुआ, तीस को तोड़ें तो two multiply three multiply five यानी फैक्टर में तोड़ दिए। इसी को हम लोग भाग विधि से बनाएंगे। तो एच सी एफ निकालना है, एच सी एफ यानी पंद्रह और तीस का, ठीक, ओके। पंद्रह से भाग देंगे। इसमें सबसे पहले यह पहचानना होता है कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, तो छोटा से हम लोग भाग देते हैं, जो बड़ा रहता है उसको भाज्य बोलते हैं, जो छोटा रहता है उसे भाजक बोलते हैं। तो तीस से भाग देते हैं, ठीक, ओके। तो दो मरती क्या हो गया, जीरो हो गया, यानी कट गया, यानी कि एच सी एफ कितना हो गया, इसको बोलते हैं, यहाँ पर क्या आ गया, जीरो जीरो आ गया, क्या हो गया, जीरो हो गया। तो इसको बोलते हैं भाजक, क्या बोलते हैं, भाजक। इसको बोलते हैं शेष, शेषफल, इसको बोलते हैं भागफल, भाग फल, भागफल। इसको बोलते हैं भाज्य, क्या बोलते हैं, भाज्य। यानी कि एच सी एफ कितना हो गया, एच सी एफ बराबर हो गया पंद्रह, कितना हो गया पंद्रह। यानी कि भाग विधि से गुणनखंड विधि से
लगा दे हमारे।
गुणनखंड विधि से निकाल दिए और भाग विधि से भी निकाल दिए। क्या किए? भाग विधि से निकाल दिए। समझ में आया? HCF और एलसीएम भाग विधि से और गुणनखंड विधि से। हम लोग फॉर्मूला एक ठो याद कर लेंगे, भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल प्लस शेष, याद कर लेना है। भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल प्लस शेष, और इंग्लिश में हम लोग इस प्रकार लिख सके, ए बराबर B Q plus R, R मतलब रिमाइंडर यानी कि शेषफल। ओके, तो इससे पहले हम लोग थ्योरी पढ़ लेते हैं। क्या पढ़ लेते हैं? थ्योरी। थ्योरी हम समय को बचाने के लिए थ्योरी को हम लिख कर रखे हुए हैं। देखो थ्योरी यानी कि इसके बारे में, युक्लिड विभाजन एल्गोरिथम। यूनानी गणितज्ञ युक्लिड ने दो संख्याओं का महत्वपूर्ण महत्तम समावर्तक ज्ञात करने की विधि खोजी है, जिसे हम लोग युक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं। ओके बालक, दो संख्याओं का HCF ज्ञात करने का नियम शर्त। सबसे पहले हम दो संख्याओं में सबसे पहले बड़ी संख्या की पहचान कीजिए, उसके बाद दूसरा में बड़ी संख्या को भाज्य तथा छोटी संख्या को भाजक मान लेंगे। तीसरा, इसकी सहायता से भागफल और शेषफल ज्ञात करेंगे। यदि शेषफल शून्य हो जाए तो भाजक ही HCF कहलाता है, अन्यथा आगे की प्रक्रिया चलती रहेगी। इसको वीडियो को पॉज करके इस थ्योरी को लिख लें कृपया करके, या नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लें। ओके, और एक थ्योरी और है, पांचवा थ्योरी, शेषफल को नया भाजक और भाज्य को नया भाज्य मानकर यह प्रक्रिया दोहराई जाती है जब तक कि जब तक कि शून्य न हो जाए। इस प्रकार हम लोग क्या करते हैं, दोहराते हैं। जैसे एग्जाम्पल में ले लो, ठीक, जैसे एग्जाम्पल में मान लो कि HCF निकालना है पंद्रह और बत्तीस का, बत्तीस का निकालेंगे, पंद्रह और बत्तीस का। तो हम लोग इसको मान लेंगे क्या, भाजक, इसको मान लेंगे भाज्य, जो सबसे बड़ा रहेगा उसको भाज्य मानेंगे। तब बत्तीस हो गया हम लोग का भाज्य बराबर पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, शेषफल बच गया दो। फिर इसको यानी कि इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, इस साइड लाएंगे तो पंद्रह होगा, दो में गुना करेंगे तो सात दूनी कितना होगा, चौदह प्लस एक हो जाएगा। अब दो को इस साइड लाएंगे, फिर उसके बाद एक शेषफल को भाजक मानेंगे, गुना करेंगे दो से, शेषफल जीरो आ गया। तो अब जीरो आ गया तो हम लोग का जो यहाँ पे रहता है यानी कि इसको बोलते हैं भाजक, भाजक यही हम लोग क्या हो गया, यही हम लोग को याद आता है यानी कि H C F, H C F ये हो गया भाज्य, भाज्य हो गया, इस शेषफल आ गया, शेषफल, शेषफल हम लोग क्या हो गया, शून्य हो गया। शेषफल शून्य हो गया तो शेषफल शून्य हो गया तो हम लोग का भाजक ही क्या हो गया, H C F. तो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि पंद्रह और बत्तीस का H C F कितना हो गया, एक हो गया। और एक जिसका आता है उसको स अभाज्य संख्या अभाज्य कहते हैं, से को फैक्टर कहते हैं, स अभाज्य संख्या कहते हैं। ठीक है, ओके। इसी प्रकार से हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे, थ्योरी बढ़िया से याद कर लेना। अब जैसे हम लोग लिए थे, <clears throat> फिर एगो क्वेश्चन लेते हैं, प्रश्न मान लीजिए एक में से क्वेश्चन लेते हैं युक्लिड विभाजन एल्गोरिथम में से। पहला क्वेश्चन है एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस। तो सबसे पहले हम लोग क्या थ्योरम दिए हैं कि सबसे पहले पहचानेंगे कि इसमें कौन बड़ा है, तो ये बड़ा है तो इसको भाज्य मान लेंगे, इसको भाजक मान लेंगे।
उस तो दो सौ पच्चीस को हम लोग इसको भाज्य मान लेंगे, इसको भाजक मान लेंगे, उसके बाद भागफल और शेषफल निकालेंगे। ओके, तो एक सौ पैंतीस गुने एक, दो से गुना करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि इसको से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम, तो घटा कितना आएगा, यानी कि नब्बे। उसके बाद इसको हम लोग इस साइड लाएंगे, एक सौ पैंतीस इसको भाज्य मान लिए और इसको शेषफल को भाजक मान लेंगे, तो नब्बे दो से गुना करेंगे तो नब्बे अठारह एक सौ अस्सी हो जाएगा, तो ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए एक से गुना करेंगे। उसके बाद हम लोग एक सौ पैंतीस में से <clears throat> नब्बे घटेगा तो कितना आएगा, पैंतालीस। उसके बाद इसको इस साइड लाएंगे, यह ऐसे ही प्रक्रिया चलते रहता है। तो पैंतालीस शेषफल है, उसके बाद दो से गुना करेंगे, शेषफल आ गया जीरो। अब जीरो आ गया तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, स्टॉप कर देंगे। और जो ये है यही एच सी एफ आ गया, एच सी एफ यानी भाजक ही क्या हो गया, एच सी एफ। इसीलिए इसीलिए एच सी एफ कितना कितना के एक सौ पैंतीस कोमा दो सौ पच्चीस, इतना के एच सी एफ कितना आ गया, पैंतालीस आ गया आंसर। आज के लिए इतने, अगले वीडियो के लिए नेक्स्ट दिन। थैंक यू मेरे वीडियो देखने के लिए, थैंक यू बालक सबको, थैंक यू, दिल से थैंक यू।